सभी को नमस्कार है, प्रणाम है। अ, हमारे साथ है अ, Sumit Antil, para gold medalist है। अ, अपने हिंदुस्तान के लिए बहुत गर्व की बात है कि गोल्ड मेडलिस्ट हमारे साथ है। तो भाई क्लैपिंग चाहिए भाई के लिए तो स्पेशल यार। सुमित अंतिल को तो आप सभी जानते होंगे, सभी जानते हैं ना Sumit Antil gold medal Olympic. और हमारे साथ एक गाना आया था हरियाणा का, सुपर डुपर हिट गाना था, मैडम बैठ बोलेरो में स्पेशल तेरी खातर लाया, ये सबने सुना होगा ये गाना भी। तो हमारे साथ है सुभाष फौजी भाई साहब, तो मैं क्लैपिंग चाहूँगा सभी से। और हमारे साथ एक fitness model Miss Asia Shivani Gupta ji हैं, जो कि बॉडी बिल्डर हैं, एथलीट हैं और इनका भी अच्छे फॉलोअर हैं, डेढ़ दो मिलियन इनके Instagram पे फॉलोअर हैं, तो इनके लिए भी क्लैपिंग चाहूँगा मैं सभी से। और एक आप सभी ने गाना सुना होगा, देसी देसी ना बोला कर छोरी रहे, इस देसी की फैनिया दुनिया हो रही रहे, वो मैं हूँ, मेरा गाना है वो। और मेरा नाम है singer MD, MD desi rockstar के नाम से जानते हैं। और हमारे साथ है एक गाना आया था पैरासीटामोल, सुशील मस्ताना जी हमारे साथ हैं। ये हम सभी का इंट्रोडक्शन है और बाकी आप लोग कुछ भी पूछ सकते हैं। ये खेल खतरों का डार्क स्क्रॉल एक इवेंट होने जा रहा है, तो आप कुछ भी पूछ सकते हैं, किसी से भी पूछ सकते हैं। Thank you so much, thank you.
देखिए, जैसा कि आप सबको पता है कि जो हमारा हिंदुस्तान है, यहाँ पर कला की कोई कमी नहीं है और हम सब खोज कर रहे हैं ऐसे हीरो की जो अपने जौहर दिखाएंगे, इसलिए हम ये शो लेकर आए हैं। ये हमारा पहला ऑडिशन दिल्ली में है, इसके बाद पूना, कोलकाता और चंडीगढ़ में होगा। जो ये इसका विनर होगा उसको टाटा पंच की तरफ से गाड़ी दी जाएगी, टाटा पंच। अब जैसे खेल खतरों का तो यंग जो है इसमें अठारह से तीस साल तक का है हमारे इसमें, ये ओटीटी प्लेटफॉर्म पे आएगा। अब देखिए सिलेक्शन क्या कि जो हमारी जूरी है पहले ऑडिशन ले रहे हैं उनके हम सभी, जो उसमें पास होगा फिर आगे स्टेप टू स्टेप हम चलते रहेंगे तो पास होते रहेंगे सारा कुछ होगा। अभी तो जैसे हमारा ये दिल्ली ऑडिशन है तो अभी यूपी से, हरियाणा से, नॉर्थ इंडिया से आए ज़्यादा, क्योंकि ये खेल है खतरों का। कुछ ऐसा नाम होना चाहिए था जैसे आपने रोडीज देखा, इसके अलावा आपने जो खिलाड़ी जो खतरों का ये है, तो हमने काफ़ी गहन सोच विचार के बाद इसका नाम रखा है। बाकी हमारे एमडी भाई बताएंगे आपको।
पहले बात पूरी किया करो भाई, ये नाराज़ हो जाएंगे भाई अपने। अच्छा ओके, तो अभी मीडिया के सामने तो अभी आए ना। तो ये आ, हुनर अब भाई ने अभी बताया कि अपना हिंदुस्तान एक ऐसा एक देश है जहाँ पे हर एक गांव गली मोहल्ले में एक टैलेंट है। तो टैलेंट उभारने के लिए एक वॉइस ऑफ हार्ट कंपनी है, दिल्ली की म्यूजिक कंपनी है, उन्होंने ये इवेंट ऑर्गेनाइज किया है। और बाकी आ,
सैली और वॉइस ऑफ आर्टिस्ट को प्रेजेंट कर रहे हैं।
अच्छा ओके, मुझे पता नहीं था, सॉरी, मुझे तो डार्क स्क्रॉल के बारे में पता था। बाकी काफ़ी जगह से आए मेरे इंस्टा अकाउंट हैंडल पे मुंबई से मैसेज कर रहे हैं लोग, यूपी से मैसेज कर रहे हैं, बिहार से मैसेज कर रहे हैं, और ये अ, पूरे देश में होगा। हम अ, बेंगलोर में भी इसका ऑडिशन होगा। ऑडिशन बेंगलोर से हो तो वहाँ के आर्टिस्ट जो लोकल आर्टिस्ट है वो वहाँ पे ऑडिशन लेंगे। चंडीगढ़ जाएंगे तो चंडीगढ़ के जो आर्टिस्ट है वो लेंगे। जयपुर जाएंगे तो जयपुर के जो लोकल एक दो होंगे वहाँ पे। तो हर जगह से हर एक सिंगर या फिर कोई भी सेलिब्रिटी लोकल वहाँ पे अ, सभी का ऑडिशन लेंगे। जी, आज के जूरी मेंबर में है राहुल देव जी हैं जो बॉलीवुड एक्टर हैं, और प्रिंस नरूला भाई है, और मैं हूँ, एक छोटा सा कलाकार हूँ मैं तो भाई। मैं कोई कला मैं कोई कलाकार नहीं हूँ भाई। ये बोलते कि भाई एमडी तेरी फ़ैन फॉलोइंग इतनी है, भाई मेरी कोई फ़ैन फॉलोइंग नहीं है, ये सब मेरा प्यार है, मेरा परिवार है ये। और बाकी सुमित अंतिल जी है, सुमित अंतिल भाई है, सुभाष फौजी जी है, शिवानी गुप्ता जी है, और हमारे भाई सुशील मस्ताना जी है। नाम ही इतना अच्छा है तो इनका तो मस्ती काम होंगे ना। और बाकी शिवानी जी और सुमित जी जो एथलेटिक होंगे, जो स्पोर्ट्स पर्सन होंगे, उनके बारे में तो दोनों बहुत अच्छे से जानते हैं ये। आ, तो मैं एक गाने की दो लाइनें शेयर करूंगा और उसके बाद एक गाना और आया था मेरा कि मेरी माँ ने बांधा डोरा ठीक ठाक रवे छोरा। एक गाना जैसे आप सभी ने बचपन सभी ने देखा है, एक माँ ना काला धागा बांधती थी हाथ पे कि बेटे को नज़र ना लग जाए, तो उसके ऊपर गाना था। भाई हमारी कोई फ़ैन नहीं, भाई की फ़ैन है यार, सल्यूट है सुमित भाई को। तो thank you so much आप सभी से। आप कोई पूछना चाहते हैं कुछ और? ये दोनों सपोर्ट करने आए हैं, बाकी मैम बताएंगे या सुमित जी बताएंगे।
सबसे पहले तो सभी को नमस्कार। देखिए, हम सपोर्ट भी कर रहे हैं और जैसे एमडी भाई ने बताया जूरी मेंबर्स भी हैं। तो आज हम जो भी कंटेस्टेंट आए हैं उनके like we are athletics, we are athlete and we will generally test the endurance and the physical strength of the contestant. और बाकी जो भी और कोई लाइक टैलेंट होगा वो उसके लिए एमडी भाई है, फौजी भाई है और भी जूरी मेंबर्स हैं। तो बेसिकली हम उनके एंड्योरेंस, फिजिकल जितनी भी स्ट्रेंथ है एक तरह से वो ट्रैक करेंगे।
सर कितनी कसौटियाँ रखी गई हैं उनको परखने के लिए?
कसौटियाँ तो देखो जैसे जैसे ऑडिशन ऊपर जाएगा उतनी ही तेज़ होती जाएंगी, उतना ही हर्डल्स काफ़ी ज़्यादा होंगी। तो देखते हैं कि मतलब टाइम बताएगा वो तो।
सर कितने ऑडिशंस राउंड है?
Basically I think three audition round है और हाँ थ्री या थ्री ऑडिशन राउंड है।
क्या सभी दिल्ली में होंगे?
नहीं नहीं, ये अलग-अलग शहरों में होंगे, जैसे एमडी भाई ने बताया, मस्ताना भाई ने बताया कि अलग-अलग, जैसे जयपुर में, बेंगलोर में, एरिया वाइज होंगे, और जैसे नॉर्थ इंडिया का यहाँ पे बेंगलोर में, जयपुर में और अलग-अलग शहरों में होंगे। ये ओटीटी प्लेटफॉर्म पे होगा रिलीज़।
नहीं नहीं, मैं सपोर्ट करने आई हूँ एंड मैं ऐसा टैलेंट देखना चाहती हूँ या मैं ऐसे लोगों को अ, अ, इस ऑडियंस से जो लोग पार्टिसिपेट कर रहे हैं उनमें से निकालना चाहती हूँ जो सच में हार्ड वर्किंग है, कुछ करना चाहते हैं, पैशनेटेड हैं। तो मैं उन लोगों को यहाँ पर जज करने आई हूँ कि हमारे इंडिया में वैसे भी टैलेंट की कमी नहीं है। मैं भी एक छोटी सी जगह से ही उठकर आई हूँ, तो मैं देखना चाहती हूँ किसमें कितनी कैपेसिटी है इस शो को जीतने की।
मैम गर्ल पावर भी देखने को मिलेगी इस शो में?
डेफिनेटली डेफिनेटली गर्ल्स पावर तो देखने को मिलेगी। ऐसा कोई गेम नहीं है जहाँ पे गर्ल्स पावर देखने को ना मिले, एंड लड़कियाँ तो करके दिखा ही रही हैं।
अच्छा मैम, कितना खतरा होगा इसमें?
ये मेरे से अच्छा एमडी बताएंगे।
ऐसा है, मारी छोरी के छोरा तो कम है गे, ये सभी ने सुना होगा डायलॉग मूवी का। तो हमारी लड़कियां ना किसी से कम नहीं है। अब हमारी लड़कियां कितने मेडल लेके आ रही है। हाँ बिल्कुल सही बात है पांडे जी। जी और कुछ पूछना चाहेंगे आप लोग? सुभाष जी अब अपने बारे में बताएंगे। सुभाष जी।
राम राम जी सभी को। और बहुत अच्छा लगा यहाँ आके, और बहुत ही एक यूँ समझ लो कि खोद खोद के टैलेंट को निकालने वाला एक ये शो है। और, अ, एमडी भाई, सुशील भाई, शिवानी जी, सुमित भाई और मैं भी आया हूँ, तो हम सपोर्ट भी करेंगे और साथ में जजेस भी करेंगे इसको। तो बहुत मज़ा आने वाला है, बहुत ही, अ, इंटरटेन के साथ-साथ कुछ बहुत गहरी खोज होने वाली है। बहुत अच्छे टैलेंट को हम निकालने की कोशिश करेंगे जी।
जो हरियाणा के चीफ मिनिस्टर हैं श्री मनोहर लाल खट्टर जी, उन्होंने सुभाष फौजी जी का गाना रिलीज किया है नशे के ऊपर, ड्रग्स फ्री हरियाणा। तो मैं चाहूंगा कि दो लाइनें वो जरूर सुनाएं, क्योंकि अगर हमारा देश सुरक्षित हाथों में जाएगा और हमारे युवा नशे से दूर रहेंगे तो जरूर हम एक अच्छे भारत की जो हमारे भाई हैं उनको हम अलग लेके जा सकते हैं अपने देश के लिए, नशे से दूर रह सकते हैं। तो दो लाइन नहीं प्लीज।
हमारे नारकोटिक विभाग हरियाणा के जो इंचार्ज हैं एडीजीपी आईपीएस श्रीकांत यादव जी, उन्होंने इस गाने को प्रोड्यूस किया है और, अ, इस गाने को नहीं, उन्होंने एक मुहिम हरियाणा में चलाई है नशा मुक्त हरियाणा बनाने के लिए, तो उसमें इस मेरे एक छोटे से गाने का छोटा सा योगदान है जी। Thank you.
Thank you.